स्टूडेंट्स, आज हम आपका लेसन थ्री Great Indians ये स्टार्ट करेंगे। इसमें इंडिया को आज़ादी दिलाने में बहुत सारे लोगों ने योगदान दिया है, लेकिन उस इस चैप्टर में सिर्फ तीन लोगों की बात की गई है। एक है सतगुरु राम सिंह जी, दूसरे हैं लक्ष्मीबाई जी और तीसरे हैं उधम उधम सिंह जी। ठीक है, इन तीनों के बारे में आज हम इस लेसन में रीड करेंगे। तो अब इस लेसन को स्टार्ट करते हैं। The historic period of the 19th and 20th century witnessed the rise of many a great men in India who not only started a campaign against the social evils prevailing in the country but also raised a banner of revolt against the British Empire. तो इन लाइंस में क्या कह रहे हैं, the historic period of nineteen and twenty centuries कि 19वीं और 20वीं शताब्दी में ना सिर्फ witness the rise of many a great man, ना सिर्फ इंडिया में बहुत सारे महान लोग खड़े हुए इंडिया की आज़ादी के लिए, who not only started a campaign against the social evils, जिन्होंने ना सिर्फ की देश की बुराइयों को हटाने के लिए योगदान दिया prevailing in the country but also raised a banner of revolt against the British Empire, लेकिन अंग्रेजों के जो शासन, जो अंग्रेजों का शासन चल रहा था, जो अंग्रेजों का राज्य चल रहा था, उसके खिलाफ भी आवाज़ उठाई। मतलब एक टाइम आया नाइनटीन्थ एंड ट्वेंटियथ सेंचुरी जब बहुत सारे लोगों ने, जो कि बहुत ही महान हुए हैं, उन्होंने देश की बहुत सारी बुराइयों को, जैसे कि दहेज प्रथा, सती प्रथा, बाल विवाह, इन चीज़ों को दूर करने के साथ साथ उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक इस तरह से मुहिम चलाई कि अंग्रेज़ों को भी हम देश से बाहर निकाल सके और भारत को आज़ादी मिले। Freedom is our birth right declared Bal Gangadhar Tilak. जो बाल गंगाधर तिलक थे उन्होंने क्या कहा था, स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है। वेलियंट फाइटर्स, वेलियंट मतलब बहादुर, fighters from all over the country, Tantya Tope, Rani Lakshmibai, Dadabhai Naoroji, Khudiram Bose, Shri Aurobindo, Lala Lajpat Rai, Pandit Jawaharlal Nehru, Mahatma Gandhi, Bhagat Singh, to name just a few, came to join the national struggle for freedom and the eradication of social ills. Ills मतलब बुराइयाँ। कि मैं कुछ एक नाम बता रहा हूँ, जहाँ पर क्या नाम बता रहा हूँ, जैसे कि तांत्या तोपे थे, रानी लक्ष्मीबाई थे, दादाभाई नौरोजी थे, खुदीराम बोस थे, श्री औरबिंदो थे, लाला लाजपत राय थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, महात्मा गांधी हुए हैं, भगत सिंह हुए हैं। ये सिर्फ कुछ एक नाम है, लेकिन ये इन बहुत सारे लोगों ने इस एक मुहिम को अपनाया जिसमें उन्होंने देश को आज़ादी दिलाने में और देश की बुराइयों को दूर करने में, इरेडिकेशन दूर करने में अपना योगदान दिया। An important name amongst them was that of Satguru Shri Ram Singh of Punjab, who gave birth to the Great Kuka movement that stood for social reforms and complete independence much before these national leaders.
इनमें से एक नाम है पंजाब के रहने वाले सतगुरु राम सिंह जी का, जिन्होंने कूका आंदोलन चलाया था और जिन्होंने देश को आज़ादी दिलाने के लिए देश को सुधारने की कोशिश की और चाहा कि देश को पूर्णतः आज़ादी मिल सके। ये जो नेशनल लीडर्स रहे हैं, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी, इन सबसे पहले ही इन्होंने ये सपना देख लिया था। Born on February 3, 1816 in the village Raiya in district Ludhiana, this child shot into prominence when Guru Balak Singh Ji declared him a guru, a religious guide. तो जे इनका जन्म कब हुआ था? 1816 ईस्वी में हुआ था, तीन फरवरी को, और इनका जन्म लुधियाना में हुआ था। तो लुधियाना में ये प्रोमिनेंस होता है, शॉर्ट इनटू प्रोमिनेंस की प्रसिद्ध होना, फेमस होना। और ये फेमस कब हुए? जब इनको गुरु बालक सिंह जी ने एक गुरु नाम की पदवी दी कि ये हमारे गुरु हैं। From his headquarters at Shri Bhaini Sahib in Ludhiana, the Guru started preaching his divine message. तो उन्होंने वहाँ से लुधियाना से ही अपने मैसेज देने शुरू किए। His first sermon was delivered on the Vaisakhi day in 1857 और अठारह ईस्वी में जब इंडिया ने अपना रिवोल्ट शुरू किया था, तो मंगल पांडे ने सबसे पहले जब रिवोल्ट किया था अंग्रेजों के खिलाफ, उस साल पे इन्होंने सबसे पहला उपदेश दिया। In his teachings he exhorted the people to believe in one God, lead a simple honest life free from any kind of evil, to help the poor and the needy and to work for the freedom of the country. वो अपनी शिक्षाओं में क्या सिखाते थे लोगों को कि एक ही भगवान है, अच्छी ज़िंदगी जिए, साफ़ सुथरी ज़िंदगी जिए, सिंपल ज़िंदगी हमें जीनी चाहिए, हमें ऑनेस्टी वाली ज़िंदगी जीनी चाहिए, हमारी लाइफ में कोई ईवल, कोई बुराई नहीं होनी चाहिए, हमें गरीबों की, ज़रूरतमंदों की मदद करनी चाहिए और देश की आज़ादी के लिए काम करना चाहिए। Thousand became his followers and flocked to his discourses every day. Discourses क्या होता है? उपदेश, मीटिंग्स। तो बहुत सारे लोग उनके अनुयायी बने। अनुयायी होते हैं धर्म को अपनाना, उनके द्वारा दी गई बातों को, शिक्षा को अपनाना, और उनकी मीटिंग्स में डेली जाने लगे। He strongly oppose child marriage, female foeticide, taking of alcoholic drinks and non vegetarian foods, dowry system, religious fanaticism, cow slaughter and casteism. और वो किन किन चीज़ों के खिलाफ थे? बच्चों की शादी करने के खिलाफ थे, जो फीमेल्स को मार दिया जाता है, बच्चों को, गर्ल्स को जन्म लेने से पहले, उनके खिलाफ थे। जैसे कि लोग शराब वगैरह पीते हैं, नॉन वेज खाते हैं, उसके खिलाफ थे। डाउरी सिस्टम, दहेज देना, इसके खिलाफ थे। धर्म के नाम पर एक दूसरे के साथ लड़ाई करना, वो उसके खिलाफ थे। गाय की हत्या करनी, उसके खिलाफ थे। और जाति पाति में बंटकर लोगों के साथ बुरा व्यवहार करना, इसके खिलाफ थे। He encouraged people to believe like brothers and fight for the freedom of their country from the British rule. और उन्होंने लोगों को इस चीज़ के लिए उकसाया कि सब लोग आपस में भाइयों की तरह रहें, देश की आज़ादी के लिए लड़ाई करें ताकि देश को अंग्रेजी हुकूमत से आज़ादी मिल सके।
Against the British policy of divide and rule, he gave the slogan of unite and fight to the people of India. जैसे अंग्रेज़ों की नीति थी ना, बांटो और राज्य करो, फूट डालो और राज्य करो, तो उन्होंने अपने लोगों को एक ही नारा दिया था कि इकट्ठे हो जाओ और इकट्ठे होके लड़ाई करो, जुड़ो और लड़ो। He started a movement of non-cooperation against the British rulers and called upon the people to boycott the British. तो जैसे महात्मा गांधी जी ने असहयोग आंदोलन चलाया था, वैसे ही इन्होंने भी क्या किया था, उन सबसे पहले ही ये असहयोग आंदोलन चला चुके थे ताकि जो ब्रिटिशर्स हैं, जो अंग्रेज हैं, उनके खिलाफ हम आंदोलन कर सकें। It was he who introduced the concept of be Indian, buy Indian in the country. ये वही थे जिन्होंने इस दुनिया में इस चीज़ का नारा लगाया था कि इंडिया भारतीय बने और भारत की ही चीज़ों को खरीदे। The British rulers came down heavily on his roaring followers. तो जो जो ब्रिटिशर्स थे, जो कि अंग्रेजी हुकूमत के लोग थे, वो क्या करते थे, जो इनके फॉलोअर्स थे, इनके धर्म को मानने वाले थे, उनको बहुत बुरी तरह से ट्रीट करते थे। The Punjabi word Kuka stands for a roar. जो पंजाबी का वर्ड है कूका, उसका मतलब होता है गरजना। Shri Satguru Ram Singh follower who raised a loud voice against the British came to be popularly known as Kukas. और इसी वजह से उनके जो धर्म को अपनाते थे उनको कुकास बोला जाता था, क्योंकि वो बुलंद आवाज़ में, ऊंची आवाज़ में ब्रिटिशर्स का सामना करते थे। The followers of this movement were named Namdharis. इनको बाद में नामधारी के नाम से जाना जाने लगा। The Namdhari Sikh soon became a brave force to be reckoned with. और धीरे धीरे इनको एक अच्छी खासी फौज मान लिया गया। The British rulers couldn't tolerate the rise of such an inspired patriotic force against them. और जो ब्रिटिशर्स थे उनको ये मंजूर नहीं था कि जो देशभगत हैं वो एक साथ मिलकर उनके खिलाफ खड़े हो जाएं। They let loose a reign of terror against the Kukas. तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने कुकास के प्रति ऐसा बिहेव शुरू कर दिया कि वो लोग डर जाएं। Nine Namdhari Sikhs were sent to the gallows in 1871, while another 65 were blown up by cannon fire in an open field in 1872 at Malerkotla, Punjab. नौ नामधारी सिखों को क्या किया गया, जो जेल थी वहां भेज दिया गया। 65 नामधारी को क्या किया गया, तोप के आगे खड़ा करके उनको जला दिया गया, उनको गोले से उड़ा दिया गया। Amongst these martyrs was a 12-year-old boy named Bishan Singh. इन सबसे जो सबसे छोटी उम्र का था वो था 12 साल का लड़का जिसका नाम था बिशन सिंह। मार्टर्स होते हैं शहीद। He was offered pardon on the condition that he should deny his allegiance to the Kuka cause. Actually उसको ये बोला गया कि अगर तुम माफ़ी चाहते हो, तुम अगर अपनी ज़िंदगी चाहते हो तो तुम ऐसा करोगे कि तुम कुकास के साथ अपनी जो संधि है, जो उनके साथ तुम्हारा प्यार है, वो तुम त्याग दोगे। He angrily pounced upon the British officer Mister Cowan Deputy Commissioner Ludhiana and pulled at his beard तो क्या किया उन्होंने? बियर्ड क्या किया उसकी? वो जो बारह साल का लड़का था, उसको गुस्सा आ गया। उसने उस ब्रिटिशर ऑफ़ ब्रिटिश ऑफिसर के ऊपर छलांग लगाई और उसकी ज़ोर से दाढ़ी खींच डाली। The enraged officer got both his hand severed and then beheaded him तो उसने क्या किया? उस गुस्से में आए हुए ऑफिसर ने उसको बुरी तरह से मारा। The lovers of liberty refused to be caught down by this repression but continued to fight with greater enthusiasm. तो जितना मर्ज़ी ये जो फाइटर्स थे ना, आज़ादी के लिए ये लोग थे, ये लोग इतने आज़ादी के लिए मतलब कि इनको आज़ादी इतनी प्यारी थी कि इन लोगों ने अपने ऊपर दिए जाने वाले, किए जाने वाले जुल्मों को ना समझते हुए देश की आज़ादी के लिए ही लड़ाई लड़ी। Shri Satguru Ram Singh Ji was arrested and exiled to Burma and unknown foreign land. Shri Satguru Ram Singh ji को पहले अरेस्ट किया गया, फिर उनको बर्मा, म्यांमार में जेल में डाल दिया गया, फिर वहाँ से आगे कहीं भेज दिया गया। His spirit continues to guide his followers even today. लेकिन वो जहाँ कहीं भी हैं, जैसे कि उनकी स्पिरिट मीन्स टू से आत्मा, उनकी आत्मा आज भी लोगों को दुनिया की, देश की आज़ादी के लिए वैसे ही लड़ने के लिए, सही के लिए लड़ने के लिए प्रेरित करती है। The followers of Shri Satguru Ram Singh Ji continue to flourish today under the able stewardship of their holy gurus. Presently, Satguru Shri Jagjit Singh Ji Maharaj and spread the message of universal brotherhood, national unity, secularism, simple living and high thinking. तो क्या कह रहे हैं वो कि श्री सतगुरु राम सिंह जी के धर्म को मानने वाले लोग आज भी अच्छे से काम कर रहे हैं और आज उनके गुरु जो हैं वो उनको अच्छे से संभाल रहे हैं और सब देश, सारे देश में वो कैसा मैसेज फैला रहे हैं कि आपस में प्यार से रहना चाहिए, एकता में रहना चाहिए, सभी धर्मों का आदर करना चाहिए, सिंपल लिविंग और हाई थिंकिंग में विश्वास रखना चाहिए। तो हम नेक्स्ट करेंगे रानी लक्ष्मीबाई के बारे में। इनके बारे में कौन नहीं जानता, सब लोग इन, सब लोगों ने इनके बारे में पढ़ा हुआ है। No other woman warrior in the history of India has made such a powerful impact on the minds of the Indian people as the Rani of Jhansi Lakshmi Bai. दुनिया में बहुत सारी कहते हैं महान औरतें हुई हैं जिन्होंने देश की आज़ादी में योगदान दिया है, लेकिन सबसे ज़्यादा किसी ने अगर अपने दिल पर छाप छोड़ी है तो वो है रानी Lakshmibai. Her heroic battle against the British has become the subject of many folk songs and ballads all over the country. उनके द्वारा किए जाने वाले महान काम, जैसे कि उन्होंने अंग्रेज़ों को पूरी तरह से हराया, वो आज कई लोक गीतों का हिस्सा बन चुके हैं।
Her indomitable spirit as a fighter for the independence of her country was appreciated even by her enemies. Indomitable ना हारने वाली। उनकी जो इच्छा थी उस पर कोई विजय नहीं पा, पा, पा सका वो कभी हराए नहीं जा सकते थे तो अंग्रेज़ भी इस बात से हैरान थे। Rani Lakshmibai died fighting bravely for the sake of her country. वो अपनी देश की खातिर बहुत ही बहादुरी से लड़ी। The Rani of Jhansi became the most popular leader of the first war of independence. और ये भी 1857 जब मंगल पांडे का टाइम था, जब उसने रिवॉल्ट शुरू किया था तो उस टाइम में ये बहुत ही फ़ेमस लीडर बन चुकी थी। Lakshmibai was born on sixteen of November 1834 in Varanasi. इनका जन्म वाराणसी यूपी में 16 नवंबर को हुआ था 1834 में। Her childhood name was Manikarnika और मनु, और उनको बचपन में मणिकर्णिका या मनु के नाम से जाना जाता था। After the death of her mother she came to Bithur with her father. तो जब इनके मदर की डेथ हो जाती है, ये अपने फादर जी के साथ, अपने पिताजी के साथ बिठूर आ जाते हैं। In Bithur she learned horse riding and martial arts. तो वहाँ पर ये सब कुछ देख सीखते हैं, घुड़सवारी करना, तलवार चलाना। When she was eight she was married to Raja Gangadhar Rao of Jhansi and so she was called the Rani of Jhansi. और इस तरह इनकी शादी जब ये आठ साल की थी तो राजा गंगाधर राव से होती है और इनको रानी ऑफ़ झांसी कहा जाने लगता है कि वो झांसी के राजा थे ना। In 1851 she gave birth to a son, but by 1853 both her son and husband had died. तो इनके जहाँ पर एक बेटा होता है, लेकिन बेटे की भी डेथ हो जाती है, थोड़े टाइम के बाद इनके हस्बैंड की भी डेथ हो जाती है। Rani of Jhansi adopted a son under the policy of lapse. तो जो झांसी की रानी थी वो एक बेटे को गोद लेती है। तो उस टाइम पे एक लैप्स की पॉलिसी चलाई रखी थी अंग्रेज़ों ने, उसके अकॉर्डिंग अगर तो राजा का अपना बेटा है तो तो ठीक है, तो राजगद्दी उसको मिल जाती थी, लेकिन अगर उसका अपना बेटा नहीं है, उसने गोद लिया है, तो सारे का सारा राज्य अंग्रेज़ों के पास चला जाता था। But the British government didn't recognise the adopted son and annex Jhansi in 1853. और उन्होंने इस बात को नहीं माना कि आपने ये बेटा गोद लिया है, हम इसको आपका उत्तराधिकारी नहीं मानते, ये आपके बाद राज्य गद्दी पर नहीं बैठेगा। और उन्होंने 1853 में झांसी को अंग्रेजी राज्य में मिला लिया। On 4th of June 1857, the Sepoy Regiment stationed at Jhansi rebelled. तो वहाँ पर जो झांसी में लोगों को वहाँ पर उन्होंने जो नियुक्त किया था अंग्रेज, मतलब कि वहाँ पर अंग्रेज लोगों को, उसके खिलाफ आम जनता ने विद्रोह कर दिया। The British control broke down in Jhansi. Jhansi के लोग बड़े ही दुखी हो गए, उनको गुस्सा आया कि हमारी रानी को निकाल दिया, देश निकाला दे दिया, हमारी रानी हमसे दूर चली गई। तो उन लोगों ने अंग्रेजों की बात माननी बंद कर दी। And the British representative himself asked the people to obey the Rani. और वो बेचारे इतने मजबूर हो गए ब्रिटिशर्स कि उन्हें रानी को वापस बुलाना पड़ा और लोगों से ये कहा कि जब तक रानी है तब तक आपको अपनी रानी की ही बात माननी चाहिए। The British forces under the leadership of Sir Hugh Rose later besieged Jhansi. इसके बाद बीसीज्ड होता है घेरा डालना, झांसी के इर्द गिर्द घेरा डाला गया। The Rani continued to command her forces from inside the fort, but ultimately she was forced to leave Jhansi. जब तक तो किले के अंदर वो थी सुरक्षित, तब तक तो वो अपनी जो फौज थी उनको समझाती रही कैसे लड़ना है, उनको लीड, लीडर करती रही, उनको लीड करती रही। लेकिन एक टाइम आया जब वो उनसे नहीं हो पाया और उन्होंने क्या किया, वो उस झांसी के किले से बाहर आई। She then managed to reach Kalpi where she merged her forces with those of the Nawab of Banda Tantia Tope. तो तांत्या टोपे इनके गुरु भी थे, तो तांत्या टोपे के पास ये पहुंचती हैं, वो इनका पूरा साथ देते हैं। The British forces pursued her at Kalpi. Pursued होता है पीछा करना, and inflicted defeat on Kalpi. और क्या होता है, वो वहां तक पहुंच जाते हैं और वहां जाकर उनको हरा देते हैं। The Rani was surrounded from all sides, so she now, so she now tried to organize a retreat. तो उन्होंने क्या किया, रानी को चारों तरफ से घेर लिया था, तो रानी ने सोचा कि इनका मैं डट के मुकाबला करती हूँ। While doing so, she was fatally wounded on 18th June 1858. She breathed her last on the battlefield. जब वो ऐसा कर रही थी, उनका मुकाबला कर रही थी, उनको काफ़ी चोट आती है और इस तरह 18 जून अठारह सौ अठवंजा ईस्वी को, यानी कि अठावन ईस्वी को वो वीरगति को प्राप्त हो जाती हैं। उसके बाद हम आज रीड करेंगे उधम सिंह जी के बारे में। Udham Singh name is linked inseparably with Jallianwala Bagh. Inseparably जिसको हम अलग ना कर सके। उधम सिंह जी का नाम जलियांवाले बाग के साथ इस तरह जोड़ा जाता है कि इन दोनों को हम अलग नहीं कर सकते। He was the man who took his revenge on General O'Dwyer, the British officer who had ordered firing on a peaceful gathering at Amritsar on the Baisakhi Day in the year 1919. इन्होंने क्या किया था, हम सबको पता है कि जलियांवाले बाग में 1919 को एक पीसफुल मीटिंग चल रही थी। वहाँ पर एंट्रेंस के लिए एक छोटा सा दरवाज़ा था और बाहर जाने के लिए एक ही रास्ता था। तो जनरल ओडायर एक तोप के साथ वहाँ पर आया। उसने अपने सैनिकों को बोला कि इन लोगों को गोलियों से उड़ा दो। उनके सैनिकों ने फायरिंग शुरू कर दी। आम लोगों को भागने को जगह नहीं मिली। लोगों ने कुएं में डाल छलांग लगाकर अपनी जानें दी थी। तो वो वापस चला गया था इंग्लैंड। तो उस-, उसकी इस चीज़ का बदला लेने के लिए कि हमारे निर्दोष हिंदुस्तानियों को मारा गया, उधम सिंह जी ने क्या किया, उन्होंने जनरल ओडायर को वहां पर जाकर मारा।
Thousands of men, women, children and old men died in the massacre. Massacre होता है खून खराबा। उस खून खराबे में जो जलियांवाले बाग में हुआ था उसमें हजारों लोग मारे गए थे। Many tried to escape by jumping into a nearby well but were suffocated to death. कुछ एक लोगों ने सोचा कुएं में छलांग लगा के जान बचा लेंगे, लेकिन जब एक के ऊपर एक छह लोग छलांग लगाते रहे तो अंदर लोगों को सांस लेनी मुश्किल हो गई और उसने क्या किया, उस कुएं में भी गोलियां चला दी थी, जिसकी वजह से उस कुएं का पानी भी लाल हो चुका था। Udham Singh waited for 21 year to avenge this national insult. तो उधम सिंह जी ने 21 साल तक वेट किया कि मुझे कोई ऐसा मौका मिले जिससे कि मैं इस नेशनल इंसल्ट का बदला ले सकूं। He killed the villain of the show in England on 13 March 1940. और उन्होंने 1919 के बाद 1940 में जाकर उस इंसान को उन्होंने मारा और Udham Singh was arrested and sentenced to death on 30 July the same year. और वो भागे नहीं, बल्कि वो आराम से वहां पर खड़े रहे और उनको गिरफ्तार किया गया और उनको उसी साल फांसी की सजा सुनाई गई। The fiery revolutionary was born on 18 December 1899 at Sunam in Sangrur district of the Punjab. और ये भी पंजाब के ही रहने वाले थे और इनका जन्म संगरूर डिस्ट्रिक्ट में हुआ था। He was already associated with the struggle for freedom. ऐसा नहीं था कि उनके मन में अचानक से आया कि मुझे इसको मारना है। वो जब भगत सिंह जी छोटे से थे ना, तब भी वो फ्रीडम के साथ जुड़े हुए थे। Before sailing for England, he had been sentenced to jail as many as five times during the freedom struggle for various anti-government activities. और जब वो बाहर जाने वाले थे उसका कत्ल करने के लिए, जनरल डायर को मारने के लिए, इससे पहले वो कई बार जेल में रहकर आ चुके थे। तो मतलब वो काफ़ी अच्छे फ्रीडम फाइटर थे। क्योंकि उस टाइम में क्या करती थी अंग्रेजी सरकार, जो भी उनके खिलाफ आवाज़ उठाना चाहता था उनको पकड़कर जेल में डाल देती थी। For Udham Singh the Jallianwala Bagh massacre was a national outrage, outrage मतलब गुस्सा, and ought to have been avenged. Udham Singh ji को लगता था कि ये जो हमारे देश के लोगों को मारा गया जलियांवाले बाग में, ये गलत हुआ और मुझे इसका बदला लेना है। So he pledged to take his revenge. तो उन्होंने कसम खाई थी कि जी मैं बदला लूंगा। In 1937 he reached England after travelling through Europe. Europe से होते हुए वो इंग्लैंड पहुंचे। In London he shot General O'Dwyer at a point blank range in full view of a large gathering. उन्होंने क्या किया, मीटिंग चल रही थी अंदर चर्च में, लोग बैठे हुए थे, जनरल ओडायर भी बैठे हुए थे। वो अंदर गए और अंदर वहां पर हथियार ले जाना मना था, तो एक बुक के अंदर वो पिस्टल को रख कर ले गए। लोगों को लगा कि ये कोई आम इंसान ही होगा, कोई पढ़ा लिखा इंसान है जिसके हाथ में इतनी बड़ी बुक है। तो बुक के अंदर से उन्होंने वो पिस्टल निकाली, उसके साथ उन्होंने जनरल डायर को मारा और वहां पर खड़े रहे और उनको गिरफ्तार कर लिया गया और सब लोग वहां पर उनको देख रहे थे। Udham Singh was all for the unity and solidarity of the country. Udham Singh ji ने जो किया वो देश की आज़ादी के लिए, देश की एकता के लिए किया। His life bears a lesson for all those who are propagating diverse, sorry, divisive ideas in the name of religion.
और उनकी ज़िंदगी से हमें ये प्रेरणा मिलती है कि जो लोग अलग अलग धर्मों के होने के नाम पर ये कहते हैं कि इसके ऊपर भरोसा नहीं करना चाहिए या उस धर्म के लोग के ऊपर भरोसा नहीं करना चाहिए, ये गलत है और हमें हर लोगों के साथ अच्छे से बिहेव करना चाहिए। तो बेसिकली इस लेसन में हमने तीन इंडियंस के बारे में पढ़ा, जिन्होंने देश को अपने अपने तरीके से आज़ादी दिलवाने में अपना अपना योगदान डाला। और अगर आज हम आज़ाद हैं तो इन्हीं स्वतंत्रता सेनानियों की कहीं ना कहीं एफर्ट्स की वजह से ही हम आज़ाद हैं, वरना आज भी शायद हम अंग्रेज़ों के ही गुलाम होते।